चौहटन विधानसभा क्षेत्र से राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के उम्मीदवार एडवोकेट सुरताराम मेघवाल ने रोड शो करके अपना नामांकन दर्ज करवाया। वहीं विशाल जनसमूह के साथ में डीजे की धुन पर युवा और बड़े बुजुर्ग भी नाचते हुए दिखे। रिटर्निंग अधिकारी भूपेंद्र कुमार यादव के समक्ष युवाओं बड़े बुजुर्गों की एक ही आवाज, हनुमान बेनीवाल जिंदाबाद, सुरताराम मेघवाल जिंदाबाद, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी जिंदाबाद के नारे लगाए गए। सुरताराम मेघवाल से बात करने पर सुरताराम ने बोला, युवाओं के जोश और जज्बे को देखते हुए राजस्थान में परिवर्तन निश्चित है।
लोकतांत्रिक पार्टी से नामांकन पेश किया था, उससे पहले आपने एक सोशल मीडिया के माध्यम से सुनने आया था, आपने एक सभा रखी, अंत वक्त में आपको अनुमति नहीं मिली, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे और आप किन मुद्दों को लेकर जनता के सामने आ रहे हैं?
भाई, हमने पहले जो है सभा जो है प्रक्रिया के अनुसार हमने सभा की अनुमति मांगी थी, परंतु वो पहले एप्लीकेशन यहाँ का मांगा था तो स्कूल में जो है ग्राउंड होने की वजह से उन्होंने खारिज कर दिया था कि भाई स्कूल के ग्राउंड में हम नहीं दे सकते। फिर जो उसके बाद में हमने जो है जमा वहाँ मांगी, हॉस्टल की मांगी, तो वहाँ हमें अनुमति मिली थी वार्डन की तरफ से भी। और वो उसके बाद में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उसके बाद में कहा कि भाई नहीं हो सकती, तो कोई बात नहीं, वो एक मुद्दा नहीं है, वो मुद्दा देखा जाएगा, कोई मुद्दा नहीं बड़ा। मुद्दा तो ये है कि हम जो चुनाव लड़ रहे हैं, हमारे लिए ये है कि हम चुनाव किन मुद्दों को लेकर लड़ रहे हैं। हमारा चुनावी मुद्दा जो है किसानों के लिए, किसानों की सरकार और खुद की सरकार, स्वच्छ राजनीति और परिवर्तन। ये हमारी जो जमा हुआ पानी है, दूसरी पार्टियों में लोग जो है जाते हैं कि हम किधर जाएं, एक को जब थकते हैं तो दूसरे की तरफ जाते हैं, दूसरे को थकते हैं तब तीसरे की तरफ जाते हैं। तो जनता के पास कोई विकल्प नहीं था। मैं धन्यवाद देना चाहूंगा हनुमान जी को, तो उन्होंने जो तीसरा विकल्प तैयार किया। जैसे दिल्ली में आम आदमी पार्टी जब तैयार हुई तो विकल्प लगा, तो लोगों ने दोनों पार्टियों को पछाड़ के 3 सीटें दी और बाकी 70 में से जो है सारी सीटें लेके 3 सीटें छोड़ के। तो अब जो है राजस्थान में विकल्प तैयार हुआ है, ये किसानों की सरकार बनेगी। जो भी विधायक जाएगा वो कोई पैसे वाला आपका नहीं मिलेगा, सिर्फ जनता से जुड़ा हुआ लोग मिलेगा। जो कार्यकर्ता जो है जनता से जुड़ा, उन लोगों को उम्मीदवार बनाया गया है हमारी पार्टी से, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी से।
आज की आपकी रैली, इससे आपको क्या लगता है?
हमारी रैली ये तो इन सबकी जो है हमारे कार्यकर्ता है, इनकी रैली है, इनका जो जोश है, ये मुझे लगता है कि ये तीसरे मोर्चे की सरकार बना के रहेंगे।
हाल ही आपने कांग्रेस पार्टी से एक इस्तीफा दिया है, सचिन पायलट के नाम आपने एक पत्र भेजा है, क्या आपको इस्तीफा स्वीकार हो गया, वहाँ से मंजूर हुआ है?
भाई, मैंने कोई किसी पद पे नहीं हूँ, मैं एक सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में बोरी बिस्तर उठाने वाला था कांग्रेस का।
जो 25 साल तक उठाई तो स्वीकार करे या ना करे वो उनका काम है। मैंने जो चीज़ त्याग दी है तो त्याग दी।
आपने 25 साल तक उनके बोरी बिस्तर उठाए, अब एक आपकी जैसे जन्म में कैसे है कि मैं इस पार्टी को छोड़ के और तीसरे फ्रंट में?
मुझे मेरे विचार लगे, मैं किसानों के लिए लड़ता रहता हूँ। यहाँ पे आपने देखा होगा बिजली विभाग हो चाहे सरकारी विभाग हो या जहाँ भी जरूरत पड़ती है मैं किसानों के लिए लड़ता रहता हूँ। तो मुझे लगा कि ये जो वास्तव में एक सच्ची पार्टी और सच्चे लोगों की पार्टी है, इसमें जो है।